Hello friends, welcome to my channel sweet and sour love stories. Call me daddy का ये सिक्स्थ पार्ट है। इस स्टोरी को ज़्यादा बड़ा करने का मेरा कोई प्लान नहीं था, फिर भी जब मैं इसे थोड़ी डिटेल में सुनाने लगी तब ये थोड़ी बड़ी हो गई। आज के पार्ट में मैं लान वांग जी और वुक्सिया के फीलिंग्स को ही डिटेल में एक्सप्लेन करूँगी, क्योंकि जब जब मैं सोचती हूँ कि ये डिटेल्स उतनी ज़रूरी नहीं है, लिसनर्स इनको समझ ही जाएंगे, तब तब मैंने देखा है कि लिसनर्स को कैरेक्टर्स के बारे में गलतफहमी हुई है। अब हर गलतफहमी तो कमेंट में क्लियर नहीं की जा सकती है, इसलिए स्टोरी के अंदर ही उन्हें अच्छे से एक्सप्लेन कर देना ठीक है। लान वांग जी खुद पर बहुत गुस्सा था। क्या अपने सिंगल लाइफ से वो इतना बोर हो गया था कि एक अठारह साल के लड़के के झांसे में आ गया? उसने अपनी जवानी के दिनों में अपने हस्बैंड को खोया था, पर उस टाइम उसको कभी ऐसा महसूस नहीं हुआ कि उसकी बॉडी को किसी और की ज़रूरत है। उसके दिल में तो उसका वोइंग था, वो जगह तो कभी भी खाली नहीं हुई थी। पर अब इतने सालों बाद जब वो 46 साल का हो रहा है, तब उसने इतनी बड़ी गलती कैसे कर दी पता नहीं। क्या उसकी बॉडी किसी की टच ना पाकर इतनी बेचैन थी कि किसी के मीठे शब्द और मुस्कान से ही सिडुष्ट हो गई? शायद इसी को थड़क बोलते हैं। खुद 46 का होकर भी एक 18 साल के लड़कों को छूते हुए उसे शर्म नहीं आई। और वो लड़का तो उसके फ्रेंड का बेटा है और उसके बेटे से भी उम्र में छोटा है। उस लड़के के मुंह में आकर उसने अपने इतने सालों के वसूलों को भुला दिया था और उसकी सज़ा भी उसे तुरंत मिल गई। जिस लड़के के लिए वो अपने हस्बैंड से किया हुआ वादा भूल गया था, उस लड़के ने उसे आईना दिखाने में टाइम नहीं लगाया। ये उसकी खुद की गलती थी कि उसने ये सोच लिया कि एक अठारह साल का लड़का उसका बॉयफ्रेंड बनना चाहेगा, उससे शादी करना चाहेगा। लान वांग जी अपने आप पर बहुत शर्मिंदा है। उसने उक्शियांग के जैसे लड़के को वोइंग की जगह पर बिठा दिया था। वो उसके चेहरे से धोखा खा गया था। वुक्सिया का सिर्फ चेहरा ही वोइंग की तरह है, उसका कैरेक्टर बिल्कुल भी वोइंग से नहीं मिलता। लान वांग जी को पता नहीं कि कैसे उससे इतनी बड़ी गलती हो गई। वो खुद अपने आप को माफ़ नहीं कर पा रहा है। किस मुंह से वो वोइंग से माफ़ी मांगेगा? आज वो वोइंग का सारा सामान अपने रूम से निकालकर सिजुई के रूम में शिफ्ट कर रहा है। अब इन चीज़ों पर उसका कोई हक नहीं है। अपनी हवस की वजह से आज उसने सब कुछ खो दिया है। इतने दिनों से उसने अपने वोइंग को अपने दिल में बसा रखा था, पर अब वो जगह गंदा हो गया है। अब वो जगह वोइंग के रहने के लायक नहीं रहा। रात भर इंटीमेसी के बाद जब वुक्सियान ने कहा कि वो सिर्फ सेक्स के लिए लान वांग जी के करीब आया था, तब लान वांग जी का दिमाग खराब हो गया था। एक पल के लिए उसके मन में अपने आप को ख़त्म कर देने का ख्याल भी आया था, पर वो ऐसा नहीं कर पाया। उन्नीस साल पहले भी वोइंग को खोकर वो और जीना नहीं चाहता था। उस टाइम उसके गोद में पड़े नन्हे से बच्चे ने उसे जीने के लिए मजबूर किया था।
अभी भी वो बच्चा उतना बड़ा नहीं हुआ है, अभी भी उसके सिवा उसका कोई नहीं है। सीजू वुइंग की निशानी है जिसे उसने हमेशा सब कुछ देने की कोशिश की है। अब जब तक ना वो कुछ बन जाता है और अपना लाइफ पार्टनर ढूंढ लेता है, तब तक उसकी ज़रूरतों को पूरी करना लान वांगजी की जिम्मेदारी है। लान वांगजी सिजुई के बेड में जाकर बैठता है। जब उन लोगों ने बच्चे के बारे में प्लान करना शुरू किया था, तब ये लान वांगजी का ही सजेशन था कि बच्चा वुइंग का ही हो। उसे नहीं पता था कि वो वुइंग को इतनी जल्दी खो देगा, पर उस डिसीजन के वजह से वुइंग को खोने के बाद भी उसके पास वुइंग का एक टुकड़ा रह गया था। फर्स्ट ईयर के फाइनल एग्जाम के बाद घर आकर सिजुई ने देखा कि उसके रूम में बहुत सारा एक्स्ट्रा सामान है। ये सब क्या है डैड? उसने पूछा। तुम्हारे पापा का सामान, लान वांगजी ने जवाब दिया। पर ये मेरे रूम में क्या कर रहे हैं? सिजुई ने पूछा। उन सब चीज़ों का असली वारिस तो तुम ही हो, लान वांगजी ने कहा। अभी तो तुम यहाँ रहते नहीं हो, तुम्हारा ज़्यादा सामान भी यहाँ नहीं है। इनको अभी अपने रूम में रख लो, बाद में तुम उनको लेकर क्या करोगे वो तुम्हारी मर्जी। ये तुम्हारे पापा की चीज़ें हैं, तुम चाहो तो उनको यूज़ भी कर सकते हो। ऐसा क्या हो गया जो लान वांगजी ने इतने सालों से संभाल कर रखे गए चीज़ों को अपने रूम से निकाल दिया? सिजू समझने की कोशिश करता है। अगर उसे देना ही मकसद होता तो उसके हॉस्टल जाने से पहले ही उसे ये सब दे दिया जाता। अब तो उसके पास इतना टाइम भी नहीं है कि वो इन चीज़ों को ठीक से देख पाए। इस वक्त उसे ये सब देने का क्या मतलब है? डैड, क्या आपको कोई मिल गया है? सिजू ने हेजिटेट करते हुए पूछा। नहीं, लान वांगजी ने जवाब दिया। आप पापा को बुलाना चाहते हो? सिजू ने फिर से सवाल किया। नहीं, लान वांगजी ने जवाब दिया। तो फिर आप ये सब फेंक क्यों रहे हो? ये सब जहाँ पर था वहीं रहने देते, सिजुई ने कहा। तुम्हें उन चीज़ों को अपने रूम में रखने में प्रॉब्लम हो रही है? लान वांगजी ने पूछा। नहीं, मुझे क्या प्रॉब्लम होगी? मेरे रूम में तो अब बहुत जगह है, अब वुक्सिया का सामान भी नहीं है और मेरा सामान भी कम है, मैं संभाल कर रख लूँगा। मेरे पास तो इस बार टाइम भी है, अब तो उक्सियाँ भी यहाँ नहीं है, उससे मिलने भी नहीं जाना है, सिजुई ने कहा। सिजुई, लान वांगजी ने कहा। जी डैड बोलिए, सिजुई ने कहा। अब तुम बड़े हो गए हो, अब तुम्हें अपने अच्छे बुरे का समझ हो गया है, पर लान वांगजी थोड़ा रुकता है और फिर बोलता है, तुम नए ज़माने के लड़के हो, मेरी बातें तुम्हें शायद अच्छी नहीं लगेगी। क्या बात है डैड? सिजुई ने पूछा। उसने इसके पहले कभी अपने डैड को ऐसे हेजिटेट करते नहीं देखा। आपको जो बोलना है आप बोल सकते हैं, मुझे आपकी बातें बुरी नहीं लगती है।
तुम लोग आजकल फिजिकली इंटीमेसी के बारे में बहुत कैजुअल हो ना? मैं पुराने ज़माने का आदमी हूँ, मुझे ये सब समझ नहीं आता है। अगर दोनों तरफ से हाँ है तो इसमें शायद कोई बुराई नहीं है, लान वांगजी ने कहा। पर तुम अगर किसी के साथ सिर्फ फिजिकली इंटीमेट होना चाहते हो तो उस इंसान को पहले से वो बात जानने का हक है। अगर तुम उससे प्यार नहीं करते हो, उससे कोई परमानेंट रिश्ता नहीं चाहते हो, तो ज़्यादा क्लोज होने से पहले उसे बता देना। किसी को कभी धोखे में मत रखना। डैड, मैं ऐसा कभी नहीं करूँगा, सिजुई ने कहा। मुझे तुमसे यही उम्मीद है, लान वांगजी ने कहा। पर हर कोई ऐसा नहीं सोचेगा ना। तुम्हें ऐसे लोगों से सावधान रहना है। किसी को ऐसे ही आंख बंद करके भरोसा मत कर लेना। किसी ऐसे को अपना दिल मत दे देना जो तुम्हारे दिल की कदर ना करे। मैं सावधान रहूँगा, सिजुई ने कहा। और कोई भी प्रॉब्लम हो तुरंत मुझे बताना, कभी अपने आप को अकेला मत समझना, लान वांगजी ने कहा। आपको ही बताऊंगा, आपके सिवा मेरा और कौन है, सिजुई ने कहा। हाँ, सिर्फ मैं ही तुम्हारा अपना हूँ। किसी दो दिन के आए हुए इंसान की मीठी बातें और सुंदर चेहरे पर कभी भरोसा मत करना। अगर वो दिखने में मेरे जैसा हो तब भी नहीं, लान वांगजी ने कहा। सिजुई अपने डैड की बात को समझने की कोशिश करता है, फिर बोलता है, क्या उक्सिया आया था? उसने कुछ कहा आपसे? मुझे उसके बारे में बात नहीं करनी है, लान वांगजी ने कहा। और तुम भी हो सके तो उससे ज़्यादा बातें मत किया करो। उसकी मॉम उसे कुछ बोलती नहीं है, इसलिए उसमें कोई तमीज़ नहीं है। उक्शिया में तमीज़ नहीं है, ये बात सिजुई को ठीक नहीं लगी, पर वो इस बात को लेकर अपने डैड से बहस नहीं करना चाहता था। दो दिन तक वो अपने पापा की चीज़ों में ही बिजी रह गया। कपड़े, books, notebooks, sketch books, print outs, certificates, trophies, accessories, laptop, चश्मा, सीडीज, एल्बम, सब कुछ उसने ठीक से रख दिया। सिजू ने लान वांगजू को हमेशा ही कम बोलते हुए देखा है और उसने उसे कभी हंसते हुए भी नहीं देखा है। अपने पापा के बारे में पता चलने के बाद उसे समझ आया था कि उसके डैड अभी भी अपने हस्बैंड को खोने का शोक मना रहे हैं। पर अब और क्या खो दिया है इन्होंने? इनको देखकर तो लग रहा है कि वो कोई जिंदा लाश है। दो दिन पहले अपने रूम में अपने पापा का सामान देखकर सिजू को लगा था कि शायद लान वांगजी अब जिंदगी में आगे बढ़ना चाहता है। बेटा होने के नाते उसे ही अपने डैड की मदद करनी पड़ेगी। उसने अपने डैड से पूछा, डैड, मैं आपके फ़ोन में कुछ डेटिंग ऐप्स इंस्टॉल कर दूं? क्यों? लान वांगजी ने पूछा। आप अकेले हो गए हो ना, किसी से बात करके आपको अच्छा लगेगा, सिजुई ने कहा। उसकी ज़रूरत नहीं है, लान वांगजी ने कहा। मैं एक पार्ट टाइम जॉब ज्वाइन कर रहा हूँ। इसमें मुझे महीने में दो चार बार अलग अलग कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ में जाकर लेक्चर्स देना है। इस तरीके से मैं वीकेंड्स में भी बिजी रहूँगा और मुझे किसी से डेट करने के बारे में नहीं सोचना पड़ेगा।
ये तो बहुत अच्छी बात है, सिजुई ने कहा। उसके डैड खुश रहे, यही तो वो चाहता है। उसके बायोलॉजिकल फादर के मौत के बाद इस आदमी ने कभी भी उसे ये महसूस नहीं कराया कि उसके बायोलॉजिकल पेरेंट्स नहीं हैं। एक महीने के छोटे से बच्चे को इन्होंने अकेले पाल पोस कर बड़ा किया। अब उन्हें जो अच्छा लगे वो वही कर सकते हैं। अगर वो ज़िंदगी भर अकेला रहना चाहते हैं तो सीजी उन्हें किसी रिलेशनशिप में जाने के लिए फोर्स नहीं कर सकता ना। लानवांग जी ने यह काम अपने आप से भागने के लिए लिया है। वो ही इस घर में कभी नहीं रहता था, पर ये घर, ये बेडरूम पहले उसका और वोइंग का ही था। अपनी बॉडी के डिज़ायर से हार कर उसने इन सब की प्योरिटी को नष्ट कर दिया है। अब वो वोइंग से नज़रें मिलाने के लायक भी नहीं रहा, इसलिए वो जितना हो सके घर से दूर रहना चाहता है। जब उक्सिया यूनिवर्सिटी गया तब उसके चेहरे पर ब्यूटी के साथ साथ मैच्योरिटी भी आ गई थी। बहुत जल्दी ही यूनिवर्सिटी में लोग उसके चेहरे के दीवाने बनने लगे। पर कभी अपने चेहरे पर घमंड करने वाले उक्सिया को अब अपने चेहरे से नफरत हो गई है। पहले उसका चेहरा देखकर अगर कोई बोलता था कि काश उसे भी ऐसा चेहरा मिलता, तब उक्सिया बहुत इतराया करता था। पर अब ऐसी बातें सुनकर वो सोचता है कि शायद उसे ऐसा चेहरा ना मिलता। उसका चेहरा ऐसा ना होता तो शायद उस रात लानवांग जी उसे घर से निकाल देता। उक्सिया को बुरा तो लगता, पर शायद इतना नहीं। उस रात नशे में लानवांग जी उसके इस चेहरे को ठुकरा नहीं पाया था, पर जिसे वो अपने बेड पर ले गया था वो ये उक्सिया नहीं था। उससे प्यार करके जब लानवांग जी नींद के गहराई में डूब रहा था तब उसके मुंह से उसका नहीं वोइंग का नाम निकला था। अगली रात भी नींद में उसने वोइंग का नाम लिया था। वो कह रहा था, वोइंग I am sorry. उससे प्यार जताकर जो इंसान अपने मरे हुए हस्बैंड से माफ़ी मांग रहा था, उस इंसान के साथ रिलेशनशिप में रहकर उक्सिया को क्या मिलता। और ज़्यादा तकलीफ से बचने के लिए उसने रिश्ते को मजबूत होने से पहले ही तोड़ दिया। तुम्हें ये पसंद है? मेरे हस्बैंड को भी ये पसंद था। तुम ये करना चाहते हो? मेरा हस्बैंड भी ये करता था। हर रोज़ उस मरे हुए इंसान के साथ अपनी कंपैरिजन सुनना उक्सा की बस की बात नहीं है। उस रात लानवांग जी को सीड्यूस करने के लिए उसने अपने आप को वो इनके जैसा दिखाने की कोशिश की थी। उसने कहा था कि उसे डिज़ाइन पढ़ना है, क्योंकि उसे पता था कि वो एक ग्राफिक डिज़ाइनर था। उसने उसके पसंद के परफ्यूम को अपनी बॉडी में स्प्रे किया था ताकि लानवांग जी उसके लिए और अट्रैक्शन फील करे। अगर वैसे काम नहीं होता तो वो लानवांग जी को किसी और तरीके से मनाता। शराब तो उसने पहले ही पिला दिया था, उसके पास और भी तरीके थे, पर उसे ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ी थी। लानवांग जी ने बिना रजिस्ट किए ही उसे अपना लिया था। शुरू में उक्सिया को लगा था कि उसे लानवांग जी बस उस रात के लिए ही मिलने वाला है, पर लानवांग जी का प्यार जताना देखकर उसके मन में भी एक स्टेबल रिलेशनशिप की चाहत जागने लगी थी। पर उसे बाहों में लेकर लानवांग जी ने वही का नाम लिया।
सुबह नींद से उठकर वो लान वांग जी को हमेशा के लिए गुड बाय बोलने वाला था, इसलिए उसने thanks कहा था। पर जब लान वांग जी ने खुद उसे दोबारा बुलाया तब वो मना नहीं कर पाया। उसने सोचा था कि धीरे धीरे लान वांग जी उसे मन से एक्सेप्ट कर लेगा और नींद में उसे हग करते टाइम उसी का नाम लेगा। उसे लगा था कि उसकी यंग सुंदर बॉडी को देखकर लान वांग जी उसका दीवाना हो जाएगा, पर वो गलत था। लान वांग जी को उसकी बॉडी में वो नहीं, वो यिंग ही देख रहा था। उसके लिए वो बॉडी नई नहीं थी। लान वांग जी पहले से ही उसके हर बॉडी पार्ट्स को पहचानता था। उक्शियान ने उसे सीड्यूस करने के लिए कह दिया था, देखकर बताइए ना मेरा और क्या क्या उनके जैसा है। उसे उस वक्त पता नहीं था कि उसका हर एक बॉडी पार्ट वही वुक्शिया के जैसा होगा। उक्शिया को यूनिवर्सिटी आए हुए आठ महीने हो गए हैं। अपने फ्रस्ट्रेशन को छुपाने के लिए वह यहाँ हर किसी से फ्लर्ट करता है। उसने अपने प्रोफाइल पर खुद को बाइसेक्सुअल लिखा है, इसलिए लड़के और लड़कियाँ दोनों ही उसे अप्रोच करते हैं। वो सबसे मीठे शब्द तो बोलता है, पर किसी के साथ इंटीमेट होने का उसका मन नहीं होता है। पिछले हफ्ते उसकी एक क्लासमेट उसके साथ इंटीमेट होने के इरादे से उसके अपार्टमेंट में आई थी। उक्शियान ने भी सोचा था कि इस मौके को गंवाना नहीं चाहिए। जब तक ना वो किसी और के साथ फिजिकली इन्वॉल्व होगा तब तक उसके दिलो दिमाग से लान वांग जी नहीं निकलेगा। वो लड़की बहुत ही खूबसूरत और सेक्सी है। एक छोटे ब्लैक ड्रेस में वो और भी सेक्सी लग रही थी। वो वुक्शिया के पास आई, दोनों क्लोज हुए, पर वुक्शिया को उसके होठों का टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। उसे उल्टी आने लगी। उस लड़की को लगा कि शायद उसके लिपस्टिक की वजह से ऐसा हो रहा होगा। वो लिपस्टिक साफ करके आई, पर उक्शिया ने दोबारा उसके होठों से अपने होठों को टच नहीं कराया। फिर वो लड़की उक्शिया को टच करने लगी तो उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। उसकी बॉडी में रिएक्शन ना देखकर उस लड़की ने पूछा, तुम श्योर हो कि तुम्हें लड़कियां अच्छी लगती है? तुमने कभी किसी लड़की के साथ सेक्स किया है? तो आज उक्शिया एक लड़के के साथ है। इस बात पर तो शक की कोई गुंजाइश ही नहीं है कि उसे मेल बॉडी अच्छी लगती है। और ज़्यादा सेफ साइड में रहने के लिए उक्शियान ने पहले ही बॉटम पोजीशन चुन लिया है। एक तो उसे उस पोजीशन का एक्सपीरियंस है और दूसरी बात यह है कि इसमें उसे खुद को ज़्यादा कुछ करना नहीं है। उसका मेल पार्टनर इस वक्त उसे बाहों में लेकर उसके गर्दन पर किस कर रहा है। उक्शिया ने आंखें बंद कर ली तो उसे लान वांग जी का चेहरा दिखा। उस लड़के ने उसके शर्ट को उतार दिया और उसे बेड पर लेटा दिया। उक्शिया आंखें बंद करके सोचने लगा कि लान वांग जी के होंठ उसके गर्दन से उतरकर उसके चेस्ट के ऊपर आ गए और फिर वो होंठ दोबारा उसकी दूसरी गर्दन पर गए।
अब वो होंठ फिर से उसके चेस्ट पर आ गए। चेस्ट पर थोड़ा इधर उधर घूमकर जब वो होंठ उसके निप्पल की तरफ जाने लगे तब वुक्शिया की आंखें खुल गई। उसने अपने दोनों हाथों से अपने चेस्ट को कवर कर लिया। क्या हुआ? उसके पार्टनर ने पूछा। मुझे बस उसका चेहरा दिख रहा है जिसे मैं भुलाना चाहता हूँ, उक्शिया ने धीरे से कहा। लान वांगजी के सिवा कोई और उसके प्राइवेट बॉडी पार्ट्स को छुए ये वो सह नहीं पा रहा है। तुम अभी तक अपने एक से मूव ऑन नहीं कर पाए हो, फिर तो ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड होने वाला है, उस लड़के ने कहा। क्या उसने किसी और के लिए तुम्हें छोड़ दिया? ये तो उसी का लॉस है, तुम्हारे जैसे मिल को तो कोई भी खाना चाहेगा। मेरी बॉडी अट्रैक्टिव है? उक्शियान ने पूछा। अभी तक जितना मुझे दिखा है उससे तो वही पता चल रहा है, उस लड़के ने कहा। चलो आज मैं तुम्हें जन्नत दिखाता हूँ। नहीं, मुझे तुम्हारा वाला जन्नत नहीं देखना है, उक्शियान ने जल्दी से कहा। मैं अपने एक से ही पैचअप कर लूँगा। पर तुम उसके पास क्यों जाओगे जिसने तुम्हें छोड़ा है? उस लड़के ने पूछा। उसने नहीं, मैंने उसे छोड़ा है, मैं उससे माफ़ी मांग लूँगा, उक्शिया ने कहा। क्या ज़रूरत है, यूनिवर्सिटी में लड़कों की कमी है क्या? उस लड़के ने कहा। पर उसके जैसा हैंडसम और हॉट कोई नहीं है, उक्शियान ने कहा। ऑल द बेस्ट देन, वो लड़का बेड से उतरते हुए बोलता है। पर अगर तुम अवेलेबल नहीं हो तो लोगों से फ्लर्ट मत किया करो और ऐसे किसी को बुलाकर उसे मना मत किया करो। हर कोई मेरे जैसा नहीं होगा कि चुपचाप वापस चला जाएगा। उसके जाने के बाद उक्शिया ने अपना फ़ोन उठा लिया। लानवांग जी से पैचअप करना क्या इतना आसान होगा? और अगर पैचअप हो भी गया तो भी क्या वो खुद खुश हो पाएगा? उक्शियान ने लानवांग जी को कॉल किया तो कॉल कनेक्ट नहीं हुआ। दो तीन बार ट्राई करके उसने एक मैसेज टाइप किया, I am sorry. Message send नहीं हुआ। लानवांग जी ने उक्शिया को ब्लॉक कर दिया है। उक्शिया बेड पर लेटा रह गया। उसे बहुत पहले से ही यह एहसास होने लगा था कि उसने बहुत बड़ी गलती कर दी है। उस रात लानवांग जी के करीब जाने में उसे टाइम नहीं लगा था। लानवांग जी ने बाद में कहा था कि उसे किस करने के टाइम से ही वो उसके लिए कमिटेड हो गया था। उसे शायद किस पर ही रुक जाना चाहिए था और पहले लानवांग जी के साथ एक रोमांटिक रिलेशनशिप बनाना चाहिए था। धीरे धीरे जब लानवांग जी के मन में उसके लिए जगह बन जाती तब जाकर दोनों को साथ सोना चाहिए था। लानवांग जी ने उससे पूछा भी था कि उसे क्या चाहिए। उस टाइम उसके दिमाग में लानवांग जी के साथ सोने का भूत सवार था। वो नहीं जानता था कि नशा उतर जाने के बाद लानवांग जी उसकी तरफ मुड़कर देखता भी या नहीं। शायद सच में नहीं देखता। उसे लगता है कि लानवांग जी उसे इसलिए अपना रहा था क्योंकि उस रात उन दोनों ने सेक्स कर लिया था।
ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है। उक्शिया को खुद को भी नहीं पता था कि लान वांग जी को छोड़कर आकर वो उसके लिए इतना तड़पेगा। पर क्या वो फिर कभी लान वांग जी को वापस पाएगा? उस रात लान वांग जी बहुत गुस्सा हो गया था। वुक्शिया भी एरोगेंटली बेड से उतर गया था और कपड़े पहनकर निकल गया था। बाहर आकर उसने अपने बैग के पेन को महसूस किया था। उसका एग्ज़ाम ख़त्म हो गया था और सुबह लान वांग जी को भी ऑफिस नहीं जाना था, इसलिए उस रात उन दोनों ने रात भर सेक्स किया था। उस दिन सूरज उगने से पहले उक्शिया अपने फटे हुए बैग को संभालते हुए अपनी ईगो को बचाकर घर आ गया था। लान वांग जी के साथ इंटीमेसी में सब कुछ सही था। लान वांग जी का केयरिंग नेचर, उसके पैशनेट लव मेकिंग, उसकी फैटलेस बॉडी, उसके स्मूथ मूव्स, उक्शिया को शायद किसी और के साथ वैसा महसूस नहीं हो पाएगा। वो तो किसी और के साथ इंटीमेट हो ही नहीं पा रहा है। उसको खुद को ही ये नहीं पता था कि वो अनजाने में ही लान वांग जी के लिए इतना कमिटेड हो जाएगा। बहुत बार ट्राई करके भी उक्शिया लान वांग जी से कांटेक्ट नहीं कर पाया। सैटरडे को जनरली उनका कोई क्लास नहीं होता है, पर एक प्रोफेसर ने उनको स्पेशल क्लास के लिए बुलाया था। क्लास ख़त्म करके उक्सिया लेजीली अपने दोस्तों के साथ डिपार्टमेंट से निकल कर जा रहा था। अचानक उसे लगा कि उसने लान वांग जी को देखा, पर लान वांग जी यहाँ क्या करेगा? वाओ, ये हैंडसम आदमी कौन है? पहले तो इनको कभी नहीं देखा, निये हुए संग ने पूछा। आज एक सेमिनार है ना, वहीं पर आए होंगे, मियाँ मियाँ ने जवाब दिया। किस चीज़ का सेमिनार? मुझे तो पता ही नहीं है, उक्शिया ने कहा। हमारे लिए नहीं है, निये हुए संग ने जवाब दिया। सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर के लिए है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर। बातें करते करते वो लोग सेमिनार हॉल के सामने आकर पहुंचे। बाहर लगे बैनर में सेमिनार का टॉपिक और स्पीकर्स के नाम लिखे हुए थे। उक्शिया कैजुअली पढ़ रहा था। एक नाम पर आकर उसकी नज़र रुकी। मिस्टर लान वांग जी। लान वांग जी सच में आए हैं लेक्चर देने? चलो उक्शिया, निये हुए संग ने कहा। हम अंदर नहीं जा सकते? उक्शिया ने पूछा। क्या ज़रूरत है, अभी तो हम फर्स्ट ईयर में हैं, अभी से ये सब सुनकर हमें क्या मिलेगा? नेक्स्ट ईयर से तो ये सब करना ही पड़ेगा, निये हुए संग ने कहा। चलो अब तुम लोग जाओ, उक्शिया ने कहा। तुम नहीं चलोगे? मियाँ मियाँ ने पूछा। नहीं, मुझे किसी से मिलना है, उक्शिया ने कहा। लान वांग जी खुद चलकर उसके यूनिवर्सिटी में आया है, ये मौका वो गंवा नहीं सकता। आज उसे किसी भी हाल में लान वांग जी से मिलना ही है। उक्शिया सेमिनार हॉल के बाहर खड़ा रहा। उसके दोस्त उसे छोड़कर चले तो गए, पर थोड़ी देर में कुछ स्नैक्स लेकर वापस आ गए। उक्शिया किसी से मिलने के लिए वेट कर रहा है, इसका मतलब वो इंसान वाकई कोई इंपॉर्टेंट पर्सन है। दोनों क्यूरियस होकर वेट करने लगे। सेमिनार खत्म होने के बाद लान वांग जी हॉल से निकलकर उसके लिए खड़ी कार की तरफ जाने लगा। उसके साथ कुछ डिपार्टमेंट्स के हेड भी चल रहे थे।
उक्शिया भीड़ पार करके उसके पास नहीं जा पा रहा था। उसने आवाज़ लगाया, मिस्टर लान? लान वांग जी रुक गया। कौन उसे आवाज़ लगा रहा है ये देखने के लिए उसने पीछे मुड़कर देखा। उक्शिया भीड़ पार करके उसके पास गया। उसके दोनों दोस्त भी उसके पीछे पीछे पहुंच गए। मिस्टर लान, मुझे आपसे बात करनी है। इतने सारे लोगों के सामने लान वांग जी कोई सीन क्रिएट नहीं कर सकता है। उसने पूछा, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? मैं यहाँ पढ़ता हूँ, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, उक्शिया ने जवाब दिया। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, लान वांग जी हैरान होकर देखता है। डिज़ाइन के साथ तो इसका कोई कनेक्शन ही नहीं है। अच्छा, तो इसे सीड्यूस करने के लिए डिज़ाइन पढ़ने की बात की गई थी। अब ये लड़का क्या चाहता है? आप इसे जानते हैं? एक प्रोफेसर ने पूछा। हाँ, उसके पेरेंट्स मेरे दोस्त हैं, लान वांग जी ने जवाब दिया। मैं उसका अंकल हूँ। मिस्टर लान, मुझे आपसे ज़रूरी बात करनी है, उक्शियान ने कहा। हाँ बोलो, लान वांग जी ने पूछा। मुझे आपसे अलग से बात करनी है, उक्शियान ने कहा। तो फिर कॉल कर लेना, लान वांग जी ने कहा। अभी मुझे जाना है। उक्शिया को पता है कि वो लान वांग जी को कॉल नहीं कर सकता। उसने कहा, नहीं, मुझे अभी बात करनी है। प्लीज़ मिस्टर लान, एक बार मेरी बात सुन लीजिए। मुझे फ़्लाइट के लिए लेट हो रहा है, तुम बाद में कॉल कर लेना, लान वांग जी ने कहा। पर आपने तो मुझे ब्लॉक कर दिया है ना, मैं आपको कैसे कॉल करूँगा? उक्शियान ने पूछा। लान वांग जी उसके सवाल का जवाब दिए बिना कार में बैठ गया। मिस्टर लान प्लीज़, उक्शियान ने कार के विंडो पर टैप करते हुए कहा। पर लान वांग जी ने मुड़कर भी नहीं देखा। कार चलने लगी तो उक्शिया भी उसके पीछे चलने लगा। थोड़ी देर में कार यूनिवर्सिटी कैंपस से निकल गई और उक्शिया एक कटे पेड़ की तरह गिर गया। दोस्तों, आज का पार्ट मैं यहीं पर ख़त्म कर रही हूँ। उम्मीद है आज का ये पार्ट भी आप लोगों को अच्छा लगा है। आप लोग कमेंट करके बताइए और वीडियो को लाइक भी कीजिए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।